Hello, myself Jagdamba Singh welcomes you all in POLITICAL SCIENCE class. We are continuing chapter number 2, which is constitutional design, and this is the ninth part. इसे प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि पैराम्बल में क्या चीज़ें दी गई हैं और उसके ज़रिए हम लोग ये समझने की कोशिश किए कि पैराम्बल में किन फिलॉसफीज़ को इंक्लूड किया गया है इन आवर कॉन्स्टिट्यूशन। तो पैराम्बल वो सारी चीज़ों को बताता है जो प्रिंसिपल और वैल्यूज़ के तौर पे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ली गई हैं। और आज जिस टॉपिक पे हम लोग चर्चा करेंगे वो है institutional design. This will be the last video of this chapter. तो इसको समराइज भी करेंगे इस चैप्टर को हम लोग इसमें। तो आइए शुरू करते हैं CONSTITUTIONAL DESIGN को कि constitution, a constitution is not merely a statement of values and philosophy. ये कि केवल वैल्यू और ही इसमें नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन में, बल्कि और भी बहुत सारी चीज़ें कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर हैं। A constitution is mainly about embodying these values into institutional arrangement. ये जो वैल्यूज़ और फिलॉसफी हम लोग देख रहे हैं, जो प्रिंसिपल्स पैराम्बल के द्वारा हम लोगों ने समझे, ये सारी चीज़ें एक इंस्टीट्यूशन के तौर पे चेंज हो जाती हैं और उन इंस्टीट्यूशन के, के जरिए ही एक डेमोक्रेटिक देश चलता है। तो एक constitution is mainly about embodying this values into institutional arrangement. तो इसी को हम लोग देखते हैं कि किस तरह से ये वैल्यूज़ और प्रिंसिपल्स जो दिए गए हैं कॉन्स्टिट्यूशन में वो इंस्टीट्यूशन के जरिए नज़र आते हैं। It is long and detailed document that needs to be amend quite regularly to keep it update. ये जो डॉक्यूमेंट है जिसको हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन कह रहे हैं या कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से जानते हैं, ये जो डॉक्यूमेंट है इस ये बहुत डिटेल्ड डॉक्यूमेंट है, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो समय और परिस्थितियां जिस तरह से बदलती हैं इनमें भी अमेंडमेंट्स लाने की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि बदलते हुए हालात में नीतियों को बदलना ज़रूरी होता है। ये एक पॉलिटिकल तरीका है कि जब भी, अ, सिचुएशंस बदलते हैं तो नीतियों में भी परिवर्तन आता है। हालात जैसे जैसे बदलते हैं तो वैसे वैसे नीतियों में भी परिवर्तन लाने ज़रूरी हो जाते हैं। तो ये ज़रूरी हो जाता है कि ये जो एक बहुत डिटेल्ड डॉक्यूमेंट है हमारा जिसके द्वारा देश को गवर्न किया जा रहा है, उनमें सारे वो वैल्यूज़ और प्रिंसिपल इंक्लूड है जिसके द्वारा इंस्टीट्यूशन गवर्न हो रहे हैं, तो उसमें भी अमेंडमेंट्स लाए जाने चाहिए। The framers of the constitution did not see it as a scared static and, uh, unnaturable law. जब फ्रेमर्स ने इसको कॉन्स्टिट्यूट किया तो उन्होंने इसको बिल्कुल स्टैटिक नहीं बनाया। वो भी जानते थे कि इसमें समय-समय पर परिवर्तन जरूरी होंगे, इसलिए उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर अमेंडमेंट्स के प्रावधान भी किए कि जब भी ज़रूरत हो गवर्नमेंट उस हिसाब से इसको समय-समय पर परिवर्तित करते रहे और इसको समय के मुताबिक ढाला जा सके।
They made provisions to incorporate changes from time to time. और जिस तरह से मैंने बताया कि जो फ्रेमर्स थे उन्होंने इस चीज़ के की इम्पोर्टेंस को समझा कि एक स्टैटिक वे में ये नहीं चल सकता है कि एक बार बन गया और वो बरसों बरस चलता जाए, सैकड़ों बरस चले, एक ही संविधान जो लिखा हुआ है वो बिल्कुल अमिट हो जाए, उसको थोड़ा सा भी इधर उधर नहीं किया जा सकता है। तो ये चीज़ें सही नहीं है। उस, इसलिए उसमें कॉन्स्टिट्यूशन में उन लोगों ने अमेंडमेंट के प्रावधान भी रखे ताकि समय समय पर जिस तरह से ज़रूरतें परिवर्तित हों उस उस तरह से इसे भी परिवर्तित किया जाए और इसमें भी सुधार की आवश्यकता पड़े। This changes are called amendments और इन्हीं को अमेंडमेंट्स कहा जाता है, जो समय समय पर कॉन्स्टिट्यूशन में नई चीज़ों को मोल्ड किया जाता है और नई चीज़ें प्रस्तुत की जाती हैं। तो शुरू में बहुत 395 आर्टिकल्स थे जो बढ़ते बढ़ते थ्री फोर हंड्रेड सेवेंटी तक पहुंच गए। तो हम लोग देख रहे हैं कि अमेंडमेंट्स जो है वो लगातार हो रहे हैं और अभी तक 100 से ऊपर अमेंडमेंट्स कॉन्स्टिट्यूशन में हो चुके हैं इन, इन सत्तर वर्षों पचहत्तर वर्षों में। तो ये एक समय की मांग है और जिस तरह से हालात चेंज होते हैं, जिस तरह से उसका डिमांड महसूस होता है, ये अनुभव करती है सरकार कि नहीं यहाँ अमेंडमेंट की ज़रूरत है, तो फिर कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर समय समय पर परिवर्तन किए जाते हैं जिनको हम लोग अमेंडमेंट्स कहते हैं। आइए INSTITUTIONAL DESIGN को समझते हैं। The constitution describe the institutional arrangement in a very legal language. जब हम कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ना शुरू करते हैं तो ऐसा लगता है कि जैसे उसमें जो चीज़ें दी गई हैं वो बहुत ही लीगल लैंग्वेज में लिखी गई हैं। If you read the constitution for the first time, अगर आप पहली बार कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ेंगे तो ऐसा आप महसूस करेंगे कि it can be quite difficult to understand, कि ये बहुत कठिन है समझने में, क्योंकि सारी चीज़ें एक लीगल एस्पेक्ट में लिखी गई हैं और पहली बार पढ़ने वाले व्यक्ति को ऐसा लगता है कि मैं तो कोई लीगल एक्सपर्ट नहीं हूँ, मुझे लीगल कोई बहुत जानकारी तो है नहीं, तो इस कॉन्स्टिट्यूशन को कैसे इंटरप्रेट किया जाए, कैसे इसको समझा जाए, कैसे इसके लैंग्वेज को अंडरस्टैंड किया जाए, ये एक कठिनाई थोड़ी सी महसूस होती है। The basic institutional design is not very difficult to understand, लेकिन इसकी बेसिक जो INSTITUTIONAL DESIGN है वो बिल्कुल ही सरल है, बिल्कुल ही आसान है, जिसको कोई एक बोल बहुत ही इनिशियल स्टेज में जो व्यक्ति इसको पढ़ रहा है वो भी इसको आसानी से समझ सकता है। The Indian constitution lay down a procedure for choosing person to govern the country. कौन लोग इस कंट्री को गवर्न करेंगे इसकी चर्चा इसमें है कि कैसे उनको चूज किया जाएगा, जो लोग इस देश को चलाएंगे उन व्यक्तियों को कैसे चूज करेगी कंट्री के लोग, कैसे चूज करेंगे उनको, ये एक प्रोसीजर के तहत ये सारी चर्चाएं कॉन्स्टिट्यूशन में है। वो तरीका बताया गया है कि कैसे पीपल्स इन लोगों को इलेक्ट करेंगे। It defines how will have how much power to take which decision, कि किस व्यक्ति के पास जो संवैधानिक पद होंगे उसमें हर एक पद पे एक व्यक्ति बैठेगा और वो व्यक्ति कौन होगा और उसके कितने पावर्स होंगे ये डिफाइन करता है कि उसके पावर्स के क्या लिमिटेशंस होंगे, उसको बताया जाता है इन कॉन्स्टिट्यूशन। तो पहली बात हम देख रहे हैं कि जो लोग इस देश को चलाएंगे, फॉर्म करेंगे, उनका प्रोसीजर कैसा होगा, उनको कैसे चुना जाएगा, ये पूरी जानकारी कॉन्स्टिट्यूशन में दी गई है। अब दूसरी जानकारी ये है कि जो विभिन्न संवैधानिक पद हैं इन द कॉन्स्टिट्यूशन, जैसे प्रेसिडेंट है, प्राइम मिनिस्टर है, कैबिनेट मिनिस्टर है, गवर्नर है, तमाम संवैधानिक पद हैं। इन संवैधानिक पद पर जो व्यक्ति बैठेंगे उनके पावर्स के लिमिटेशंस क्या होंगे, इनको भी डिफाइन करता है। It puts limit to what the government can do by providing some rights that cannot be violated. ये, ये भी बताता है कि कुछ राइट्स प्रोवाइड किए गए हैं सिटीजन्स को, उस कंट्री के सिटीजन होने के नाते उनको कुछ फंडामेंटल राइट्स प्रोवाइड किए गए हैं और उन फंडामेंटल राइट्स को वायलेट करता हुआ गवर्नमेंट का कोई भी लॉ फॉर्म नहीं किया जा सकता है, इसको भी ये बताने की कोशिश करती है। तो हम लोग देखते हैं कि तमाम कॉन्स्टिट्यूशनल जो डिज़ाइन है वो किस तरह से काम करेगी, उसको कॉन्स्टिट्यूशनल में, कॉन्स्टिट्यूशन में बखूबी, अ, समझाया गया है, उसके पावर और लिमिटेशंस को बताया गया है और उन तरीकों को, उन प्रोसीजर्स को भी बताया गया है जिनके द्वारा संवैधानिक पदों का चुनाव हो। तो उम्मीद है बच्चों कि ये चैप्टर आपको समझ में आया होगा। पूरे चैप्टर में मेरे साथ बने रहने के लिए आपको बहुत-बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.